खरगोन जिले के भीकनगांव पुलिस ने भीकनगांव में चोरी हुए टेंपू जिसमें 30 क्विंटल सोयाबीन भरी हुई थी, जिसकी कीमत एक लाख बीस हजार रुपये थी वो टेंपू की कीमत करीब 11 लाख रुपए थी। चोरी होने के मामले में महज तीन घंटे के अंदर ही चोर को पकड़कर टेंपो और सोयाबीन जब्त कर लिया गया है। फरियादी गंगाराम ने बताया कि वह महाराष्ट्र का रहने वाला है और उसने पुलिस थाने में सूचना दी थी कि अनाज मंडी में वह टेंपो लेकर गया था, जिसमें 30 क्विंटल सोयाबीन भरा हुआ था। मंडी गेट के सामने वह वाहन खड़ा कर कर चाय पीने के लिए होटल में गया था। वापस आकर देखा तो टेंपो जगह पर नहीं था। उक्त घटना को गंभीरता से लेते हुए एसडीओपी राकेश आर्य के मार्गदर्शन में पूरे मामले की जांच की गई, जिसके बाद में यहाँ पर मुखबिर की सूचना के आधार पर टेलको जिगनिंग के पास में कच्चे मार्ग पर घेराबंदी करते हुए टेंपो सहित एक व्यक्ति को पकड़ लिया गया, जिसने अपना नाम रितेश बताया है, जो कि बीकन गांव का रहने वाला है। आरोपी से टेंपो जब्त कर लिया गया है, जिसकी कीमत 11 लाख रुपए है और 30 क्विंटल सोयाबीन जब्त कर लिया गया है, जिसकी कीमत एक लाख बीस हजार रुपए के आसपास है। दोनों को बरामद कर लिया गया है। उक्त कार्रवाई में एसडीओपी राकेश आर्य के मार्गदर्शन में थाना प्रभारी रामेश्वर ठाकुर, अजय सिंह चौहान, नरेंद्र कुशवाहा, तिलका ढाकसे, अनिल कुशवाहा, सैनिका ईश्वर व स्टाफ के विशेष सहयोग उनका रहा। वहीं पर पुलिस अधीक्षक खरगोन धर्मराज मीणा ने पुलिस टीम को नगद पाँच हजार रुपये का इनाम भी पुरस्कार देने की घोषणा की है।
मंडी के अंदर से एक पिकअप वाहन चोरी की घटना सामने आई थी। क्या मामला था ये?
आज मंडी चल रही थी। उस दौरान गंगाराम पिता सुपड़ू जादव ये पाल महाराष्ट्र के रहने वाले हैं। ये अपना अशोक लेलैंड का छोटा हाथी जिसमें 30 क्विंटल सोयाबीन अपनी उपज यहाँ मंडी में बेचने के लिए आए थे। मंडी के किनारे पे इन्होंने अपनी गाड़ी खड़ी करी और चाय पीने के लिए गए थे। तो करीबन पंद्रह से बीस मिनट के अंदर चाय पी के आए, जब देखा कि इनकी गाड़ी वहाँ पे खड़ी हुई नहीं है तो तुरंत इनने थाने पे सूचित किया। और हमारी टीम सक्रिय थी, क्षेत्र में घूम रही थी। तो उसी दौरान सर चारों तरफ से घेराबंदी कर कर उससे तलाश किया तो ये अपने गवर्नमेंट हॉस्पिटल के पीछे वाला जो कच्चा रास्ता था, उस रास्ते से लेकर आरोपी रितेश पिता कैलाश शावले ये उनतीस साल का सुभाष मार्ग का रहने वाला है। ये चोरी कर कर छोटा हाथी और उसमें भरा तीस क्विंटल सोयाबीन लेकर जा रहा था, जिसे पुलिस ने समय रहते गिरफ्तार किया और इसमें धारा 303 ब्रैकेट में दो बीएनएस के अंतर्गत एफआईआर पंजीबद्ध कर आरोपी गिरफ्तार कर अभी माननीय न्यायालय पेश कर रहे हैं।
ताज़ा खबरों के लिए सब्सक्राइब करें JSR टाइम्स और साथ ही नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाएँ।